Good morning my students. Exercise 7.4 अपनी जो class-9th का mathematics का सॉल्यूशन कर रहे हैं उसमें चल रही है। My dear friends, my dear students, question number 5 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 में गिवन क्या है, ध्यान से देखिएगा। PR is greater than PQ and PS bisect angle QPR। Okay, एक Triangle है PQR, सबसे पहले जो बना दिया मैंने डायग्राम को दिख रहा हुआ है ना। ये जो 1 2 3 4 5 6, ये मैंने अपने मन से एंगल के नाम दिए हैं, है ना, जो आपको भी देने हैं, लेकिन Triangle दिया हुआ है और उसमें जो है परपेंडिकुलर PS डला हुआ है, जो क्या कर रहा है, PS is bisect, है ना, PS bisect to angle QPR, angle QPR को बाइसेक्ट कर रहा। बाइसेक्ट मतलब देखिए, सॉरी, बाइसेक्ट कर रहा मतलब उस एंगल को वो दो भाग में डिवाइड कर रहा है। तो वो कौन सा एंगल है, P centre में my dear students. P कहाँ है, सेंटर में ये। तो P को बाइसेक्ट कर रहा मतलब एंगल 1 और एंगल 2 में, इसका मतलब कि ये दो एंगल समान है। तो गिवन डाटा में देखिए ये दिया हुआ PR is greater than PQ, means ये वाली जो साइड है PR, ये PS से बड़ी है, मतलब इस वाली साइड से बड़ी है, ठीक है, ये गिवन है। दूसरी चीज, बाइसेक्ट कर रहा है इसलिए एंगल 1 और 2 क्या होगा, बराबर होगा, ये गिवन डाटा में आ जाएगा। अब प्रूफ क्या करना है, प्रूफ करना अपने को कि angle PSR is greater than to angle PSQ। PSR ये वाला एंगल PSR मतलब एंगल 4 की बात कर रहा है, मैंने उसको क्या नाम दे दिया, 4, है ना। तो PSR को सेंटर में कौन आ रहा है, S आ रहा है, S मतलब एंगल 4 की बात कर रहा है, है ना। ग्रेटर देन है PSQ, PSQ ये वाला, फिर से सेंटर में कौन आ रहा है आपका S, मतलब ये 5 एंगल की बात कर रहा है, ठीक है। तो इसको मैंने मीन्स करके इसका मतलब ये है कि भैया angle 4 is greater than to angle 5। My dear students, जितना लिखा उतना आपको समझ में आ गया होगा। अब इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन अपन आगे करते हैं। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत इजी क्वेश्चन है, कोई टफ नहीं है। स्टेप बाय स्टेप चलेंगे सॉल्यूशन की ओर। सॉल्यूशन ओके, सबसे पहले अपने को प्रूव करना है PSR और PSQ greater than हो, है ना। सबसे पहले गिवन डाटा का इस्तेमाल यदि मैं करूं तो भैया angle 1 is equal to angle 2 दिया हुआ है, this is given, ये क्या आपको गिवन है, ठीक। एक चीज तो ये गिवन है मेरे को। दूसरी चीज Triangle PQR में देखो, मैं यदि Triangle PQR में, तो PQR में मेरे को क्या है, PR जो है वो ग्रेटर देन है PQ से, ये भी गिवन है, है ना, this is also given. Dear student, अपन ने रूल पढ़ा कि भैया ग्रेटर साइड के सामने का एंगल ग्रेटर होगा, ये पढ़ा रूल। ग्रेटर साइड मतलब लॉन्गर साइड के सामने का एंगल लॉन्गर होगा, है ना। तो PR है, PR के सामने, PR बड़ी है, ग्रेटर है, लॉन्गर है, तो PR के सामने का एंगल देखिए, ये रही आपकी PR side, और इसके सामने एंगल कौन सा है, इसके बड़े Triangle की बात करें PQR, इस PR के सामने एंगल है 6। इसका मतलब यहां से मैं निकाल सकता हूं कि एंगल 6 है ना equal to means angle 6 greater than PQ के सामने का एंगल। देखिए ये रही PQ और इसके सामने एंगल 3, एंगल 3 से ग्रेटर देन होगी। क्लियर, ये मैंने इससे लिख लिया, ठीक है। इसको एक काम करिए आप, यहाँ की बजाय इसको यहीं लिख देता हूं, मतलब angle 6 is greater than angle 3, ठीक है, ओके। इसको जो है इक्वेशन नंबर 1 दे दीजिए। रीजन क्या है इसका, तो रीजन यहाँ लिख दीजिए कि भैया angle opposite to longer side, to longer side, longer side के एंगल सामने का एंगल ग्रेटर होगा, is greater, greater. Clear, ये हो गया आपका फर्स्ट कंक्लूजन। Now अब Triangle PSR की बात करेंगे। Triangle PSR, PSR देखिए PSR मतलब कौन से Triangle की बात कर रहा हूं, राइट साइड वाले Triangle की बात। राइट साइड वाले Triangle में ध्यान से देखोगे आप तो ये जो एंगल 5 है स्टूडेंट, देखिए 1, ये तीन एंगल है 2 3 4 और एंगल 5। अगर मैं राइट साइड वाले Triangle की बात करूं तो इस Triangle का एक्सटीरियर एंगल कौन कहलाता है, 5, है ना। जो अंदर के तीन एंगल है उनको छोड़ के जो तीसरा बाहर की साइड होता है वो एक्सटीरियर एंगल होता है। तो एक एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी ये बोलती है कि एक्सटीरियर एंगल जो बाहर का है अंदर के सामने के दो एंगल के सम के बराबर होता है, है ना। मतलब ये कि एंगल 5 जो है यहाँ पे, this is exterior angle, है ना, ये किसके इक्वल होगा, एंगल 2 प्लस एंगल 3।
दोनों के सम के बराबर होता है, है ना। अच्छा, रीजन क्या लिखोगे यहाँ? सिंपल प्रॉपर्टी क्या है? प्रॉपर्टी ये एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी है। कौन सी प्रॉपर्टी है? Exterior angle property. Exterior angle property. Exterior angle property ये बोलती है कि जो एक्सटीरियर एंगल है, बाहर का एंगल नंबर 5, वो अंदर के और सामने के दो एंगल के सम के बराबर होता है। Same situation triangle left side वाले में भी बनेगी, मतलब PSQ में। PSQ में क्या होगा देखिए ध्यान से, एक्सटीरियर एंगल हो जाएगा 4, मतलब angle 4 equal to angle 1 plus 6, angle 1 plus 6 के सम के इक्वल होगा। अगेन रीजन क्या रखोगे? एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, है ना, exterior angle property. My dear student, अभी तक जो कंसेप्ट यूज करे है ना, वो सब सीखे हुए कंसेप्ट ही मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ इस क्वेश्चन में। एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी से ये अपन ने सॉल्व कर दिया, ठीक है। इसको दे दो आप इक्वेशन नंबर आपकी मिल गई, इसको सेकेंड इक्वेशन दे दीजिए, ये हो गई आपकी सेकेंड नंबर इक्वेशन, ठीक है। फर्स्ट इक्वेशन मैंने ऊपर दे दिया, सेकेंड इक्वेशन आपकी ये हो गई। नाउ अब आ जाइए यहाँ, बाकी क्वेश्चन मैं इधर कंटिन्यू कर रहा हूँ। फ्रॉम गिवन डाटा से देखिए, गिवन डाटा से देखोगे तो जो एंगल 4 है, एंगल 4 है जो, ओके, गिवन डाटा में अपने को क्या दिया हुआ है ये देखिए कि angle 1 is equal to angle 2। Student इसका मतलब क्या है कि 1 की जगह 2 लिख सकता हूँ, 2 की जगह 1। यदि मैं इक्वेशन नंबर ये जो आई है कि angle 4 is equal to 1 plus 6, तो इसको मैं इस इक्वेशन को यहाँ से क्या कर सकता हूँ कि जो एंगल 4 है, है ना, ये एज it is रहा। एंगल 1 की जगह मैं यहाँ क्या कर लूँ, एंगल 2 इस्तेमाल कर लूँ, कोई दिक्कत है क्या? ठीक है, क्योंकि ये इक्वल है, प्लस एंगल 6।
इसको दे दो इक्वेशन नंबर थर्ड। केवल 1 को 2 से रिप्लेस कर दिया है ना। अब देखिए तीनों इक्वेशन से क्या समझ में आता है। एक बार तीनों इक्वेशन में जो है कलेक्टिवली यहाँ लिख देता हूँ, आपको कुछ रिजल्ट कंक्लूजन निकाल के बताना। फर्स्ट इक्वेशन क्या थी, equation number 5 is equal to, first equation थी आपकी ये 6, ये सेकेंड थी, ओके कोई बात नहीं। देखिए फर्स्ट इक्वेशन है ये 6 is greater than angle 3, ये थी फर्स्ट इक्वेशन आपकी, है ना, नो कंफ्यूजन। सेकेंड इक्वेशन आपकी क्या थी, एंगल 5, सेकेंड है एंगल 5 जो है वो किसके बराबर है, angle 2 plus 3, angle 2 plus 3, ठीक है, ये सेकेंड इक्वेशन है। एक और है एंगल 6, एंगल 4 अभी जो निकाली मैंने, angle 4 equal to angle 2 plus angle 6, ये आपकी थर्ड इक्वेशन है। ये तीन इक्वेशन अपन ने अभी तक कैलकुलेशन करा है। My dear student ध्यान से देखना, ये इक्वेशन क्या बोलती है कि 6 जो है 3 से ग्रेटर देन है, 5 जो है 2 प्लस 3 के सम से ज्यादा है, ओके। लेकिन इन दो इक्वेशन को ध्यान से देखो, इन दो इक्वेशन, इसमें एंगल 2 है और इसमें एंगल 2 है, ध्यान से देखना स्टूडेंट। अब इस एंगल 2 मतलब सेम प्रॉपर्टी, मतलब सेम क्वांटिटी है ना। अब इसमें एंगल थर्ड एड हो रहा और इसमें एंगल 6 एड हो रहा, लेकिन इस थर्ड और 6 में से इस वाली इक्वेशन से देखोगे तो कौन बड़ा है, 6 बड़ा है, है ना, है ना। मतलब ये 10 है तो 3 जो है 5 है, ऐसा समझिए। अगर यहाँ 10 एड हो रहा है, यहाँ 5 एड हो रहा है, तो मतलब ये सम ज्यादा आएगा ना, इसका मतलब ये सम ज्यादा आएगा, 2 प्लस 6 का सम ज्यादा आएगा, क्योंकि 6 बड़ा है 3 से, 6 बड़ा है। इसका मतलब अगर ये सम ज्यादा आएगा तो एंगल 4 ज्यादा आएगा एंगल 5 से। तो रिजल्टेंट क्या निकलेगा, यहाँ लिखेंगे from equation 1, 2 and third. इन तीनों से रिजल्ट ये निकल के आ रहा है कि ये जो एंगल 4 है वो ग्रेटर देन है फ्रॉम the angle 5।
कितना आसान रिजल्ट निकला है ना। तो my dear student, angle 4 greater than angle 5, यही तो प्रूव करना था, ये देखिए, है ना। इसका मतलब ही ये हो गया कि angle PSR is greater than from the angle PSQ, ये प्रूफ करना था अपने को। बहुत आसान क्वेश्चन था, इसको नोट डाउन करिए। फिर इसके बाद एक और क्वेश्चन अपन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 6 एक एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है, है ना, और एक्टिविटी बेस ही उसका प्रूव करना अपने को। इसमें गिवन है कि भैया एक परपेंडिकुलर है, है ना, एक लाइन है, पहले तो L, एक लाइन है जो मैंने आपके सामने बना दी, L नाम की लाइन है। इस पर क्या है, एक परपेंडिकुलर डला हुआ है, ये मान लीजिए ये एक परपेंडिकुलर डला है इस लाइन पर, ठीक है। तो सपोज जो है कि ये लाइन क्या है आपकी, L है, इस पर एक परपेंडिकुलर डाला, यहाँ पर 90 डिग्री बनाते हुए ये पॉइंट N दे दिया, तो ये पॉइंट Q दे दिया, है ना, और जो है यहाँ पर एक पॉइंट M है, और Q और M को मैंने क्या कर दिया, मिला दिया, इसको मिलाया तो एक Triangle बन रहा है, देखिए, ठीक है, इसी लाइन पर। My dear students, समझने वाली बात यह है कि ये 90 डिग्री एंगल है, इतना क्लियर है। एंगल सम प्रॉपर्टी से अपने को एक रूल पता है कि किसी Triangle के तीनों एंगल्स का सम क्या होता है, 90 डिग्री, सॉरी 180 डिग्री। तो यहां पर यदि मैं बात करूं तो एंगल M जो है, है ना, प्लस एंगल Q, एक Triangle दिख रहा होगा आपको, है ना, प्लस एंगल N, ये तीनों जो है 180 के बराबर होंगे। कैसे बराबर होंगे? तो ये है एंगल सम प्रॉपर्टी, ASP, जिसको मैं शॉर्ट में लिखता हूँ। स्टूडेंट समझाना ये चाह रहा हूँ कि यहां से अगर एंगल N की वैल्यू 90 डिग्री है, ध्यान से देखिएगा, angle M plus angle Q, तो ये क्या बचा 90 डिग्री, है ना, इक्वल टू 180 डिग्री। यदि यहां से मैं angle M plus angle Q का वैल्यू निकालूं, सम निकालूं, तो भैया 180 है ना माइनस 90 इक्वल टू क्या बचा 90 डिग्री। मतलब बाकी दो एंगल्स का सम कितना आ रहा है 90 डिग्री, बाकी दो एंगल्स का सम 90 डिग्री। इसका मतलब क्या निकला यहाँ, है ना, इसका मतलब मीन्स जो एंगल M है वो लेस देन होगा फ्रॉम the angle N से। क्या समझाना चाह रहा हूँ देखिए, एंगल एन से एम जो है लेस देन होगा। कारण क्या है, क्योंकि एम प्लस क्यू का सम दोनों मिलाकर एंगल जब क्यू के एन के बराबर है, एन की वैल्यू 90 डिग्री है, इसका मतलब दोनों मिला के है, मतलब एम की वैल्यू 90 से तो कुछ ना कुछ कम होगी, है ना। अब यहाँ से एक रिजल्ट क्या निकल रहा है कि भैया जो ग्रेटर एंगल है उसके सामने की साइड ग्रेटर होगी, तो एंगल एन के सामने साइड कौन है, QM, है ना। तो जो QM है वो ग्रेटर देन होगी स्टूडेंट एंगल एम के सामने की साइड कौन है, QN, है ना, QN से। ठीक है, बस मैं आपको जो समझाना चाह रहा हूँ, है ना, क्वेश्चन में ये प्रूफ करने को बोला था, ध्यान से देख लीजिए, प्रूफ करने की ये बोला था कि भैया QN जो है, QN है ना, QN जो साइड है वो क्या होगी, is smallest side होगी Triangle में, is smallest. क्या प्रूव करना था कि QN side जो है वो स्मॉलेस्ट है। अब देखिए यहाँ पर QN QM से तो छोटी है और QM क्या है, इस पॉइंट से इधर खींची गई रेखा। My dear student, यहाँ से एक कंक्लूजन, एक रिजल्ट ये निकालना चाह रहा हूँ कि इस पॉइंट से इस QN के पैरेलल ना खींच के कोई सी भी लाइन आप डालोगे, सपोज एक पॉइंट मैंने यहाँ पर ये ले लिया आपका R, तो QR भी ग्रेटर देन होगी किससे, QN से। एक और अगर मैं पॉइंट ले लेता हूँ, सपोज एक्टिविटी दूसरी कर लेता हूँ P, है ना, तो QP is also greater than from the QN। तो यहाँ से रिजल्ट क्या निकलता है कि भैया जो QN है, है ना, सो बोल सकते हैं कि QN जो है is smallest side, QN is smallest side. ठीक है, यही क्वेश्चन था, बस अपने को इतना प्रूव करना था क्वेश्चन नंबर 6 में कि QN जो है स्मॉलेस्ट साइड है। Okay, thanks.